क्या आप अधूरा जीवन जी रहे हैं तो पूरा जीवन क्या होता है इस पूरे वीडियो में आज आप जान पाएंगे सब्सक्राइब करें स्री गोपाल सेवा समिती यूटूब चैनल क्योंकि आपके लिए हम धर्मेक वीडियो लाते रहते हैं ताके वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे राम राम साथ अधूरा जीवन और पूरा जीवन ये दो सब्द हैं अधूरा और पूरा तो पूरा जीवन का अर्थ क्या है और अधूरा जीवन क्या है अभी आप जो जीवन जी रहे हैं जिस तरह से आप अपना देनिक प्रिक्रिया में हैं वो देनिक प्रिक्रिया ये है कि आप उस देनिक प्रिक्रिया में से कुछ समय ऐसा निकालें जिस समय आप सांत रहें नमबर एक, नमबर दो और आपके आसपास का जो वातावण है उस वातावण में नफरत नहीं होनी चाहिए नमबर तीन अपने विजी से जिस तरह से आप अपने देने कारियों को करते हैं उनमें से सांत रहकर एकांत जगे पर कुछ समय आपको देना चाहिए ताकि आप प्रकृती से जुड़ेंगे, सरीहरी से जुड़ेंगे, भगवान से जुड़ेंगे क्योंकि जो आप घरस्त आसरम में जिस तरह से जीवन व्यतीत कर रहे हैं उसमें से पती पतनी को कम से कम कुछ समय जो भी आपके पूरे दिन चर्या में से निकल सकता है सुबह और साम उसमें से भगवान के भजन में भगवान की वंदना में भगवान की इस्तुति में आपको वो समय व्यतीत करना चाहिए क्योंकि तब जाके आपका जो ये जीवन है उस जीवन को आप पूर कर पाएंगे क्योंकि हम बिना भगवान की भक्ति किये जो भी मार्ग आपको सूज रहा है उस मार्ग पर चलकर आप भगवान की भक्ति कर सकते हैं किस तरह से आप समय को मैनेज कर पाते हैं उस तरह से भगवान की भक्ति कर सकते हैं तो आपके जो अधूरा जीवन है क्योंकि आपको अधूरा जीवन नहीं जीना आपको पूर्ण जीवन जीना है जीवन का आनंद भी लेना है और आपके आसपास का वातावन प्रेम होना चाहिए और आपके आसपास के वातावण में वो भगवान की दुनी गूजनी चाहिए जिससे कि सुभे साम अगर आप मेनेज करते हैं समय को तो प्रभु की भक्ती में कुछ समय आपको परिवार के पालन पोशन के साथ करना चाहिए ताकि जो आपका अधूरा जीवन है या जो आपकी इच्छाएं हैं जो आपने पाल रखी हैं अपने मन में बहुत सारी इच्छाएं पाल रखी हैं अगर वो इच्छाएं पूरी नहीं होती हैं तो भी आपका जीवन अधूरा रहता है क्योंकि कोई ने कोई इच्छा मनिश्य के मन में हमेशा बनी रहती है वो इच्छा आपको दुखी करती रहती है तो वो इच्छा भी आपकी पूर होनी चाहिए तो वो इच्छा आपकी स्वत्य ही पूर हो जाएगी क्योंकि सुन्य अपने आपको करें एकांथ वातावन में लाएं और भगवान की भक्ती में समय व्यतीत करें जब सब कुछ आप भगवान के उपर छोड़ देते हैं, भगवान की बंदना करते हैं, पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, तो निश्चित ही जो आपकी इक्षाएं हैं, जो आपने मन में पाल रखी हैं, या आपको, आप उनको मनो कामना भी कह सकते हैं, तो वो सब इक्षाएं स्वते ही पू पूर्ण होने लग जाएंगी और आपका जो अधूरा जीवन है वो पूर्ण जीवन हो जाएगा और संपूर्ण जीवन का आनंद उसका अनुभव आपको प्राप्त होगा तो यह है आपका अधूरा और पूरा संपूर्ण जीवन और अधूरा जीवन दोनों के बीच का अं आप संपूर जीवन जीएंगे, आनंद में जीवन जीएंगे, तो ये संदेश आप सभी भाईयों तक भेजिए, फिर आताओं नई धर्मिक, पौरानिक और समाजिक, जो के समाज से जुड़ी हुई है, धर्म से जुड़ी हुई है, सनातन धर्म से जुड़ी हुई है, इस त